हाल ही में American News Agency CNN की तरफ से एक रिपोर्ट सामने आई है जिसे देखकर पूरी दुनिया अचंबित है क्योंकि इस रिपोर्ट में भारत के बारे में जो कहा गया है इस तरह की निउज को American Media अक्सर कवर नहीं करता लेकिन इस बार बड़ी गहराई से भारत को लेकर इस रिपोर्ट में बड़ा खुलासा किया गया है दरशल इस रिपोर्ट में कहा गया है कि रूस वर्ष 2022 के अंत में यूक्रेन पर एक परमाड़ू हमला करने वाला था जिसे प्राइम मिनेश्टर मोदी ने व्लादमिर पुतिन को समझा कर टाल दिया था ये सब भारत और रूस के बहतर संबन्दों की वज़े से संभव हो पाया था CNN की इस रिपोर्ट में ये तक कहा गया है कि अमेरिका ने संभवित परमाड़ हमले को लेकर अपने तयारियां सुरू कर दी थी यूक्रेन पर परमाड हमले के बाद अमेरिका किस तरह से यूक्रेन की मदद करता और अपने नागरिकों को यूक्रेन से कैसे निकालता इसकी भी तयारी थी रिपोर्ड के अनुसार रूस यूकरेन के लोगों को डराने के लिए एक टेक्टिकल नुकलिर बम का इस्तिमाल करने वाला था अगर आप टेक्टिकल नुकलिर बम के बारे में नहीं जानते तो आपको बता दें कि कम चमतावाले परमाड होतियारों को टेक्टिकल नुकलर बम कहा जाता है इसका प्रयोग करने से दुस्मन देश को नुकसान तो होगा लेकिन इसका दायरा कम होगा अमेरिके अधिकारियों का कहना है कि पियम मोदी के प्रयासों की वज़े से इस संकट को टालने में मदद मिली थी दो वरिष्ट अधिकारियों के हवाले से कहा गया है कि बाइडन प्रसाशन विशेश रूप से चिंतित था कि रूस परमाड होतियारों का उपियोग कर सकता है क्योंकि 2022 के अंत में यूक्रेन की सेनाएं रूस पर भारी पढ़ रही थी। पूरी दूनिया में पीस को लेके चल रहे हैं आज उनोंने रशिया में डाकों क्लोडों लोहों की जान बचाई देखें वह बंबू दर गिर जाता तो कितने लोहों की जान जानी थी जमीन तक तबाह जली थी। आज प्रैम मिनिस्टर निरिंदर मुदी को किया है वो नॉबल पीस इवार्ड के अगदार नहीं बंते उने इवार्ड मिलना चाहिए पाकिस्तान में ये कंसेप्ट और जाता है कि अगर पाकिस्कान अटामिक पावर नहीं तो इंडिया हमला कर देता कभजा कर देता दूसरी साइड पर यह खबर आ रही है CNN की कि बाई इंडिया तो इटामिक पावर इटामिक अटेक को रोकता नजर आ रहा है इंडिया के नक्षे को कभी आप भोर से देखिए उसके निचे छोटे छोटे डौट है जैसे नुखता होता है छोटा छोटा वो कंट्रीज हैं वो मुलक हैं ना उनके पास एटम बंब हैं ना वो ताकतवर हैं ना वो बहुत मजबूत हैं और इंडिया उस पे कभजा करना चाहे तो दिनों की बात नहीं है सर महीनों की बात नहीं है चंद घैंटों में उन मुलकों पे इंडिया कबजा कर सकता है अगर हमें ये लगता है कि इंडिया को जमीन चाहिए इंडिया बहुत बड़ा करना चाहते है अपना हमारे या रमजान स्टार्ट हुआ हमने हर चीज़ के प्राइस जो है डबल कर दी डबल भी नहीं टिपल कर दी है कि आम इनसान को खाने पीने पे भी जुलम इतना कर रहे है कि एक चीज़ दस रबे वाली हम सो रबे की बेच रहे है तो क्या आपके भारत में भी यही होता है कि जब रमजान स्टार्ट होता है तो उधर की गौर्मेंट या उधर के लोग या उधर के मुसल्मान या कोई भी बिजनस कम्यूनिटी हर चीज़ का रेट डबल कर देती है या नॉमल प्राइस होते हैं या प्राइस कम कर दिये जाते हैं ये ज़रूर बताइएगा नीचे ने कमेंट बाक्स में पूरी दुनिया में यहूदी लोबी जिने का जाता है जिनने हिंदू का जाता है बिज़ाओने स्टीन każ जाते है आप जिए मिल्कों में अपने स्टॉरों में अपनी कोई भी जगह पे कोई 50% discount announce करता है कोई 20%, कोई 30% और लिखा जाता है रमजान offer अब मुझे ये बताएं यहुदी का रमजान के साथ क्यातर लगा है लेकिन वो यहुदी हमारे रमजान की respect करता है और एक मुलक है इसलामी जमूरियत पाकिस्तान जिस मुलक में हम लोग पैदा हुए जि जो मुलक मुसल्मानों के लिए बना 1947 में हमने इसलाम के बेस पर ये मुलक बनाया तो मुझे ये बताएं कि इस मुलक में आज क्या हुआ मैं आपको उसकी बात भी बताऊंगा जी तो दोस्तों मैं हूँ नोबल पीस अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था और अब फिर CNN की रिपोर्ट आ रही है कि इंडियन प्राइम निस्टर की वज़ा से रेशिया युक्रेन वार में जो अटामिक अटैक था उसको रोका गया और ये एक बहुत बड़ी बात है इसी के ओपर आबिद भाई से बात करेंगे और भी पहुत सी चीजें है जिनके अवाले से बात करेंगे असलाम अलेकूम आबिद भाई जी वालेकूम उसलाम शुए भाई आए तो टॉपिक बहुत बड़े हैं और बहुत सी बात है है उन्स सब को लेके चलेंगे रमजानल मुबारिक स्टार्ट हुआ है उसकी भी बात बीच में लेके आएंगे पाकिसान में वो कैसे स्टार्ट हुआ है लेकिन मैं अपनी ओडिन्स को एक बहुत बड़ा सर्प्राइज देना चाहता हूं ठीक है बहुत बड़ी करते हैं अभी सी एनन की रिपोर्ट आई है रिपोर्ट लीक हुई है या बहुत इस्टार्ट वाइरल है जिसमें यह कहा जा रहा है रशिया यूक्रेज वार में रशिया अटामिक अटेक करने जा रहा था लेकिन इंडियन प्राइम निस्टर की वज़ा से वो रशिया ने अटेक नहीं किया देखें श्वेब भाई मैं बात इदर से स्टार्ट करना चाहूंगा कि नोबल प्री पीस अवार्ट किस चीज़ को का जाता है और किसे दिया जाता है मैं इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन आपको समझाना चाहूंगा कि देखें प्राइम मिनिस्टर मुदी को पिछले दो बार नोबल पीस अवार्ड के लिए इन नॉमिनेट किया गया लेकिन इवार्ड नहीं दिया गया आज मैं उसके उपर बात करना चाहूंगा अभी रशिया और यूकरेन की जंग के उपर जो आपने बात की उसके उपर एक एटम बंब जो है वो गिराने वाला था रशिया एक बार नहीं दो बार नहीं तीन बार प्राइम निरिंटर मुदी ने वो टॉमिक जो बंब है वो गिराने से रोका अच्छा मैं पूछना ये चाहूंगा आपसे कि देखिए नॉबल पीस एवार्ड किस चीज़ को का जाता है अभी देखिए जो इनसान किसी एक इनसान की जान बचाता है बंब गिरा तो वो पूरी जमीन तबाह होगी बंजर होगी जमीन आज भी सुनने को मिलता है कि उधर लोग लूले लंगडे पैदा होते हैं और देखें उधर जब वो बंब गिरा कितने लोगों की जान गई लाकों हजारों की जान गई आज इंडिया आज नरिंदर मुदी साथ किस पावर में आ चुके होएं मैं आपसे ये बात करना चाहूंगा तो इनसान पिगल जाते हैं मरना तो दूर की बात है इनसान पिगल जाते हैं मैं आलमी अदारों से ये बात करना चाहूंगा मैं CNN से बात देखे CNN की आज की रिपोर्ट आपने पड़ी होगी जिस रिपोर्ट में उन्होंने ये चीज़ बताई कि इंडिया के प्राइम इंडिस्टर मुदी की वज़ा से आज रशिया ने बंब नहीं पेका उनके उपर नोबल पीस अवाड के रिकेस करना चाहूंगा उनसे बात करना करना चाहूंगा उन्हें बताना चाहूंगा कि देखे प्राइमिनिस्टर मुदी पूरी दुनिया में पीस को लेके चल रहे हैं आज उन्हों ने रशिया में 1,000 के जान बचाई देखे वह बंबु दर गिरfrei तो कितने लोगों की जान जानी थी, जमीन तक तबाव जानी थी, तो आज प्राइम मिनिस्टर निरिंदर मुदी को क्या है, वो नोबल पीस इवार्ड के अगदार नहीं बनते, उन्हें इवार्ड मिलना चाहिए, और ये छोटी बात नहीं है कि पाकिस्तान से, मतलब इंडि लावल पे बहुत से अधारे हैं, जो ऐसी वीडियो को देखते हैं, कि दो कंट्रीज के दरम्यान जो 75-76 साल से कंफ्लिक्ट चलता आ रहा, बहां के लोग क्या सोच रख रहे हैं, इंडिया के लिए, इंडिया के लोग क्या सोच रख रहे हैं, पाकिस्तान के लिए बड़ी मैं इस बात को कभी नहीं लेकर चलता कि मुदी जी को इवार्ड मिलना चाहिए, देखे मैं तो इवार्ड उन्हें भी देना चाहता था, जब हिरोशीमा पे अमेरिका ने बम फेका, कोई पावरफूल ऐसा होता, कोई इनसान ऐसा मुदी जैसा उस राइम होता, कि उस राइ ने से, लाखों लोगों की जान ना जाती, तो उस शक्स के लिए भी मैं कहता कि उन्हें वार्ड मिलना चाहिए, जिसने वो जंग रोकी थी, जिसने वो बम रोका था, आज निरिंदर मुदी साहब ने यूकरेन के लोगों की जान बचाही है, अच्छा ने अगर यही बात जाता कि उसे नोबल पीस इवार्ड मिलना चाहिए, सर आप देखिए हैं कि हजारों लोगों की जान बच रही है, इस चीजस को देखें, हजारों के साथ-साथ-स-ाथ-स-ाथ-स-ाथ-स-जमीन की जान बच रही है, जिस जमीन पे वो बम ठेका जाता है, वो जमीन पंजर हो आपके बिजनस में या ओवराल आप मार्किट में रहते हैं मार्किट में मैं कमी आई बेहतरी आई क्या कहना चाहेंगे देखें श्वेब भाई इसके उपर तो मुझे से यकीन करें लफजी नहीं बनेंगे जो आपने स्वाल कर दी है रमजानल मुबारक एक मुसल्मानों के लिए इबादत का बेहतरीन महीना होता है पूरी दुनिया में यहूदी लोबी जिने का जाता है जिने हिंदू का जाता है जिने क्रिस्चन का जाता है जिने सिख का जाता है पूरी दुनिया में वो अपने मुलकों में, अपने स्टोरों पे, अपनी कोई भी जगा पे कोई 50% डिस्कॉंड अनाउस करता है, कोई 20%, कोई 30% और लिखा जाता है रमजान ओफर, अब मुझे ये बताएं, यहुदी का रमजान के साथ क्या तरलग है, लेकिन वो यहुदी ह हमारे रमजान की रिस्पेक्ट करता है, और एक मुलक है, इसलामी जमूरियत पाकिस्तान, जिस मुलक में हम लोग पैदा हुए, जि जो मुलक मुसलमानों के लिए बना, 1947 में हमने इसलाम के बेस्पे ये मुलक बनाया, तो मुझे ये बताएं कि इस मुलक में आज क्या हुआ, मैं आपको उसकी बात भी बताऊंगा, रमजान आया, रमजान की आमस टार्ट हुई, आज पहला रोजा था, देखें पहले रोजे पर ना, जितने भी मुसलमान कम्यूनिटी है, इनकी कोशिश होती है कि रोजा पहला अपने बच्चों के साथ, अपने घर में बितर सो रुपे किलो एपल और उस एपल की शकल देखने को दिल नहीं कर रहा, उसमें जो अच्छी क्वालिटी का था, वो छे सो रुपे किलो था, मैंने चार सो वाला लिया, मुझे लेना पड़ा, अकेला अकेला जिसे कहते हैं, आप यकीन करें, केले ने जो बचा नहीं दिया लाए हो था, इतना सा केला जिसे हम कहते हैं, इतना सा केला, वो केला मुझे मिला है, आप सर पकड़के बैठ़ जाँगे, 200 रुपे दरजण, जिस केले को देखने को दिल नहीं कर रहा, और जो इतने साइस का केला था, वो साड़े 400 रुपे दरजण था, अब प्यास की बा करते हैं और रोजों में हम मुसल्मानों के खून ने चोड़ने शुरू कर जाते हैं हर चीज पर डबल रेड लगाते हैं लेकिन आज आबिद भाई ने ये काम नहीं किया जो चीज गार्मेंट्स में अपने दुकानों पे दो हजार का बेचता था ना रमजान ओफर में मैंने अच्छा आबिद भाई एक और चीज़ टापिक की तरफ आते हैं नो डोट जई इस ट्रेम कंडीशन है मेरे कहने से या आबिद भाई के कहने से नहीं पूरी दुनिया क्या पाकिस्टान का मीढिया हुदी ये कह रहा है हमारा मीढिया हुदी है कि महंगाई हो गया है रमज पहते हैं जो आप कहा रहूं है ना देखिए इंडिया को अगर हमला करना हो या किसी मुलक पर कबजा करना हो तो सब से पहले हम पाकिस्तान को लेके चलते हैं उसके बाद मैं आपको दूसरी बाते बताता हूं पाकिस्तान कभी ब्लैक लिस्ट में जा रहा था कभी ग्रे लिस्ट में जा रहा था कभी पता चलता है पाकिस्तान में बिजली नहीं है कभी पानी नहीं है कभी पता चलता है हमारे आर्मी चीफ या हमारे वजिरियाजम ये बियान दे रहे है कि हम लोग तो दो महीने या एक महीने से ज़्यादा जंग को सर्वाई भी नहीं कर सकते तो उस टाइम दुश्मन को चाहिए था पाकिस्तान पर कब्जा करता ऐसा कुछ नहीं हुआ इसका मतलब यह कि इंडिया पाकिस्तान पर हमला नहीं करना चाहता एक और बड़ा एक्जेमपल देता हूँ आपके ही चैनल पर मैं एक वीडियो सुन रहा था तो उसकी मैं एक्जेमपल देना चाहूँ का मुझे बड़ा मज़ा आया था वो टॉपिक सुनने का अब उसमें बताया यह जाता है कि इंडिया के नक्षे को कभी आप भोर से देखिए उसके नीचे छोटे छोटे डौट हैं जैसे नुक्ता होता है छोटा छोटा वो कंट्रीज हैं वो मुलक हैं ना उनके पास एटम बंब हैं ना वो ताकतवर हैं ना वो बहुत मजबूत ह और इंडिया उस पे कब्जा करना चाहे तो दिनों की बात नहीं है सर महीनों की बात नहीं है चंद घ्ञेंटों में उन मुलकों पे इंडिया कब्जा कर सकता है अगर हमें ये लगता है कि इंडिया को जमीन चाहिए इंडिया बहुत बड़ा करना चाहते है अपना इंडिया को स्पेश्री जाता है बुटान आ जाता है नेपाल आ जाता है और ये वो कंट्री जिनके पास तो अटामिक बाम भी नहीं है अटामिक पावर नहीं है ये कंट् पाकिस्तान ने इंडिया को, हिंदोस्ता थोड़ा इसलिए बदला लेंगे। भाई, 1947 में तो बंकला देश की नीक्षामधे लेकी। 1971 में जब बंगला देश पाकिस्तान से अलग हुआ तो देखें इंडिया को अगर स्पेस चाहिए था इंडिया को जमीन चाहिए थी तो बंगला देश को इंडिया में शामिल करते ना के उसे खुद मुटियार रियासत बनाया और जब खुद मुक्तियार रियास्त बनाया तो पाकिस्तान के आर्मी चीफ से उस जगां पे सगनेचर करवाया गया जर्नल न्याजी से भी जियाँ जियाँ आप बंगला देश को एक खुद मुक्तियार रियास्त तसलीम करेंगे और पाकिस्तान नीचे से नेचर किये जी हम करेंगे उसके बाद उन्होंने एक और शर्ट रखी कि पाकिस्तान को बंगला देश से माफी मांगनी होगी जो पाकिस्तान ने आज तक माफी नहीं मांगी है तो ये फजूल बाते हैं कि वो इंडिया किसी पर कबजा करना चाता है या पाकिस्तान से जंग करना चाता है या पाकिस्तान पर चड़ना चाता है ये फजूल बाते हैं कोई भी पूरी दुनिया में आप चले जाएं कोई भी पावरफुल कंट्री हो और उसका दुश्मन बिल्कुल लाचार हुआ हो तो उसकी कोशिश नहीं होगी कि उसके ओपर चड़ जे लेकिन हिंदुस्तान ने ये नहीं किया तो हम तो उनका शुक्रिया दा करेंगे अच्छा आपिद भाई एक और चीज़ आज से दो साल पहले जब हमने ये काम स्टार्ट किया लोगों को अवेर करने की कोशिश ये स्टार्ट की तब आपको भी हमें भी ये कहा गया कि भाई ये तो इंडिया की तरीफ हैं करी जाते हैं वीडियो में ये इंडिया ने जेंट हैं गद्दार हैं आज जब आप कहते थे इंडिया से हेल्प ले लो इंडिया से ट्रेड कार लो तब ये कहा जाता था इंडिया से हेल्प मतलब इंडिया जैसे कंट्री वो तो हमारा लोग हमारे हमें रूपर टैग भी करते थे हमें गददार भी ख़ते थे एगर बात करते थे तो इस लहचेते पर पाकिस्तान का गददार यैं या ये तो पाकिस्तान गददार है लाइट चले गई है, जो वज़िर आला पंजाब है मरियम सहबा, इंडिया को अपनी आइडियल बनाकर उनकी पॉल्सिस को लेके चल रही है किस तरह हमने पाकिस्तान कोउपर लेके जाना है आज जो पाकिस्तान के वज़िर आजम बने हैं, वो इंडिया की तरीफें कर रहे हैं, इंडिया के वजिर आजम की तरीफें कर रहे हैं, इंडिया की पॉल्सिस की तरीफें कर रहे हैं, तो सर हम तो घदार, अगर ऐसे घदार हैं, तो हम घदार ही सही बाइज़न, क्योंकि हम पाकिस्तान से महबत करते हैं, हमारी को कि हम पाकिस्तान को इंडिया के लेवल पे देखें या इंडिया के जैसा देखें या हमारे मुलग में कोई ऐसा वजीर आजम है जिसकी पॉल्सिस प्राइम निरंदर मुदी जैसा दमाग हो जो दुनिया में अमन कर रहे हैं भी देखिए ना कि वो जो बैरी बेड़े थे हमे को तकलीफ होगी कि हम उनके सच को सच कह दें हमें बुरी बात ही अच्छा देखने वाले एक और बड़ी इंडर्स्टिंग सी चीज़ है या इंडर्स्टिंग सा सवाल है आपके वहां पे जहां से भी आप देखने हैं हास्तोर पे अगर इंडिया के किस सिटी से किस तो कशमीरी अवाम का आपने टॉपिक छेड़ दिया, आपको चार यो मुझे लग रहा है, आपको नहीं चेड़ना चीई था, लेकिन चलें आज करते हैं कश्मीर को भी लेके बाद देखें कश्मीर दुनिया में एक जंड़त अला पाक ने बनाई है अच्छा उस जंड़त के साथ हम लोगों ने क्या किया हम इनसानों ने क्या किया उस कश्मीर के जंड़त के टोटे कर दिये कुछ इंडिया के पास चला गया कुछ पाकिस्तान के पास रह गया और चाइना तो मुफ्त में ही जो है ना वो चोधरी बनके वो भी ले गया किश्मीर भाई तुम्हारा किश्मीर के सब क्या तरला का चाइना से हम ये बात करते हैं कि इंडिया पाकिस्तान आपस में ड्वाइड कर रहे थे जो भी मामला थे दो भाई लड़ लुड के कभी तो फैसला होई जाना था आपको ये पता है कि चाइना को हमने दिया है चाइना का कुछ मैं वही तो कह रहा हूँ कि वह हमारा चाचा बनके वह हमसे कश्मीर ले गया और कैसे ले गया हमारी गलत पॉल्सिस की वज़ा से अभी आप देखिए इंडिया साइड कश्मीर की और आप आज हैं पाकिस्तान साइड कश्मीर पे आज जो डुवल्प इंडिया ने कर दी है कश्मीर को सर एक चीज़ अपने दमाग में बठा लीजेगा मैं पूरी ओर् सेट था ना कश्मीर बनेगा पाकिस्तान वो शारग है पाकिस्तान की वो मुदी जी ने सब मटी में मिला दी है सारा कुछ क्योंकि मुदी जी ने उस कश्मीर की तकदीर बदल दी है आम सिविलियन की देखे ना अब मैं पाकिस्तान में लहोर में आजें आम सिविलियन को ज आपीशेट करेगा तो आज इंडिया में प्राइन मिनिस्टर निरिंदर मुदी ने वो तीन सो सतर जब हटाया इंडिया ने तो हमें लगा कि मुसल्मानों पर बहुत बड़ा जुलम होने लगा पाकिस्तान में इतिजाज हुए बहुत बड़े लेवल पे एवन के हमारा मीड या आप येकीन करें दिन में 24 घैंटों में से 20 घैंटे क्श्मीर की बात करता था हमारा आपिद भी ये चीज है ना देखें मेरा तो सवाल हमारा काम है सोचना और होँआ पबली को चीजश बताना हम जो कहते हैं किश्मीर से बड़ी मोहबत है तो भाई हमारे साइड पे ज जती है बीच में तो मैं कश्मीर इंडिया साइड कश्मीर को पहले कंप्लीड करता हूँ कि आज उन्होंने दुनिया के बहुत बड़े मॉल्स उदर बन रहे हैं अब देखे न एक कश्मीरी जिने हम कहते हैं के पेंडू स्टाइल में रह रहे थे पेंडू सिलसला था बचारों के पास अच्छी ट्रेन नहीं थी अच्छी गाड़ी नहीं थी अच्छी युनिवस्टी नहीं थी अच्छे कॉलिजिज नहीं थे अच्छे मॉल नहीं थे उदर देखे उदर तो एरपोर्ट भी बनने को आ रहा है G20 उदर हो गया दुनिया के बड़े बड़े काम कुछ काम ऐसे जिनका हमें नाम भी नहीं आता दुनिया की बड़ी बड़ी इंडस्ट्रिय भी कश्मीर में लग रही है अब आओ पाकिस्तान साइड कश्मीर पे जब आपको पता चलेगा यार यह लाइन है इस लाइन की तरफ इतनी बड़ी तरकी हो रही है पेट्रॉल सस्ता मिल रहा है आटा सस्ता मिल रहा है इच और एवरिटिंग हच्ची सस्ती मिल रही है अवाम को जॉब्स मिल रही है जब हम इधर मेंगी मिलती है देखे एक्सपोर्ट हो रही है बिजली भी पहले पाकिस्पोर्ट होती है इधर से एक्सपोर्ट होगे फिर वापस कश्मीर में जाती है और दोर मेंगी बिजली मिलती है उन लोगों को जब इन लोगों को यह चीज़ें मिलेंगी इन लोगों कोई चीज़े नजर आएंगे तो दिल में थोड़ा सा तो आए गाना भाई अच्छा आबिद भाई ये चीज़ आप दुनिया जानती है मुझे बताएं एक बड़ी इंटरस्टिंग सी बात है रमजान पाकिसान में स्टार्ट हुआ है मुझे बहुत से मैसिज़ी आएं हिंदू बाईओं के क्रिस्टन सिख बाईओं के उन्होंने रमजान मुबारिक हमें बोला है और पुरी दुनिया से मैसिज़ी आएं आपके लिए भी मैसिज़ी आएं यही चीज जब यहाँ पे दिवाली यहाँ पे हो लिया इसरी किसे इंदों का कुई इवेंट होता है या नौन-muslim का कुई इवेंट होता है उसके उपर हम क्या? अजादी से sitting gravet implication यहारे ने बारक बात कहें तो उसके उपर फत्वा नहीं is अब मैं आपको रमजान की डैफिनिशन बताता हूँ, इंगलिश कंट्री है, उधर एक कुछ दोस्त हैं मेरे वो रहते हैं, अच्छा वो बता रहे हैं कि यार एक रूम है अपार्टमेंट है, उसमें हम लोग चार पांच छे लोग रहते हैं कटे, जिन में मुसलमान भी हैं, मैं मुसलमान हूं, मैं केला रोजा रहके बैठा हूँ, और यह तो चलो किसी ने अगर रोजा नहीं न रखा, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग इतनी रिस्पेक्ट देते हैं मुसलमान को, कि उसके सामने खाएंगे नहीं, कि यार यह मुसलमान इसकी दिल जारी ना हुआ हुआ है और हम इसके सामने खाना पीना खा रहे हैं यह उसे डिस्टरब कर रहे हैं तो मतलब पूरी दुनिया में देखे क्या हो रहे हैं और हम क्या लेके चलना चाह हैं अब फिर तो हम इस मुलक को आगे लेखे ठीक है और बड़ी बात ये हमारा दुबई का विजिटर है और वहाँ पे जाने का में मकसद ये था कि कुछ लोग ये कहते हैं कि आप कभी गे हैं तुबई आप ने कभी इंडियन से मुलागात की है या कभी फारन गंट्री गे हैं जो आप ये कह रहे हैं वहाँ ये होता है मैंने वहाँ पे जा के देखा कुछ मेरे दोस्त हैं बलके मेरे भाई हैं हिंडू बाई हैं इंडियन बाई हैं वो ये कहते हैं जब इदर रमजान आता है तो हम उनके साथ रोजा अकसर रख लेते हैं और अकसर ये होता है अगर रोजा नहीं भी रखते तो उनके सामने खा आते हैं अफतार में हुआ हम उनके लिए प्रापर अफतारी का अरेंजमेंट करते हैं यह देखने वाले बोलके जरूर बताईएगा जहां से भी आप देख रहे हैं चाहे दुबाई से देख रहे हैं क्या यह मैं जूट बोल रहा हूं इवन इंडिया से जो लोग देख रहे कर दिये के आम इनसान को खाने पीने पे भी जुलम कितना कर रहे हैं कि अ saw की भारत में यही होता है जब रमजान स्टार्ट होता है तो इधर की गॉर्मन इडिया अधर के लोग या उधर के मुसल्मान या कौई बिजनेस कम्यूनिटी हर चीज़ का ड़न कर देता यह नॉम लोग कहते हैं कि हम पीस को लेके चलना चाते हैं, हम अमन चाते हैं, बाई पहले अपने मुलक में तो अमन करो, अपने लोगों दिल के और सोच के, मैं सर अपने बड़े लोगों की बात करूं, उनके नाम नहीं लेना चाहूंगा, कि आप इतने घरीब लोगों के मूँ में नवाला जो जाता है ना उसके भी डबल पैसे लेते हो आप, आप इतने भूके हो, आपको इतने पैसों की जरूरत है, और भाई स